Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी चपाती या रोटी। रोटी को इतना नरम और मुलायम बनाएंगे कि वो दो उंगलियों से टूट जाए। सिर्फ नरम और मुलायम ही नहीं, इसको हेल्दी भी बनाएंगे। इसमें कुछ सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। इस विंटर स्पेशल चपाती से इस विंटर में आप अपने और अपने बच्चों के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करें। इसके लिए हम लेंगे अलसी, फ्लैक्स सीड्स। अलसी के फ़ायदे तो हर कोई जानता है। ये स्किन के लिए, हेयर्स के लिए, दिमाग के लिए बहुत ही अच्छा होता है। इसके साथ हम लेंगे मेथी दाना, फेनेग्रिक सीड्स। मेथी डायबिटिक पेशेंट्स के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, इससे वेट लॉस भी होता है। मेथी दाने का रोज़ाना इस्तेमाल आपके डाइजेशन सिस्टम को मजबूत करता है, जॉइंट्स पेन को भी कम करता है। यहाँ पर मैंने वन टीस्पून कलौंजी भी ली है। कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिसका इलाज कलौंजी में नहीं है। मौत के अलावा हर बीमारी का इलाज कलौंजी में है। एक कप भुने हुए चने भी लिए हैं स्किन के साथ। ये चने आयरन और कैल्शियम की कमी को दूर करते हैं और वेट लॉस में भी मदद करते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है हंड्रेड ग्राम अलसी, हंड्रेड ग्राम भुने हुए चने, हंड्रेड ग्राम मेथी दाना, फेनेग्रिक सीड्स, वन टीस्पून कलौंजी, ब्लैक सीड या इसे ऑनियन सीड्स भी कहते हैं। इन सबको हम ग्राइंड कर लेंगे, लेकिन एक साथ नहीं, अलग-अलग। मेथी और कलौंजी को एक साथ ग्राइंड करेंगे। ये देखिए, फाइन सा पाउडर तैयार कर लिया है। अलसी को और मेथी को मैंने पहले थोड़ा सा भून लिया था। फ्लैक्स सीड्स और फेनेग्रिक सीड्स को हम लो फ्लेम पर थोड़ा सा ड्राई रोस्ट करेंगे। ठंडा होने के बाद ग्राइंड करेंगे इस तरह से। आप इनकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। ये चने मार्केट में भुने हुए ही मिलते हैं, इसलिए इसको नहीं भुनेंगे, ऐसे ही ग्राइंड कर देंगे। ये चने का जो स्किन है ये आपके पेट के अंदर की चर्बी पर स्क्रब का काम करता है। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अलसी के पाउडर को एयर टाइट जार में रखकर फ्रिज में रखेंगे। अगर इसे बाहर रखेंगे तो ये ख़राब हो जाएगी, फंगस आ जाएगा और फ्रिज में रखकर भी हम इसको सिर्फ पंद्रह दिन के लिए यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक खुला बर्तन ले लिया है और इसमें हाफ़ के जी गेहूँ का आटा ले लिया है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, हल्के हाथों से थोड़ा सा मिक्स करेंगे। हाफ़ टी स्पून मेथी का पाउडर लेंगे, वन टीस्पून अलसी का पाउडर लेंगे। यहाँ जो मैं स्पून यूज़ कर रही हूँ ये हाफ़ टी स्पून के बराबर है। टू टीस्पून चने का पाउडर लेंगे। ये क्वांटिटी जो मैंने बताई है हाफ़ के जी गेहूँ के आटे के लिए बताई है। अगर आप आटा ज़्यादा लेंगे तो क्वांटिटी भी बढ़ा लें, कम लेंगे तो कम कर लें। नमक को पहले ऐड नहीं करेंगे, पानी थोड़ा थोड़ा कर कर ऐड करेंगे और आटे को हल्के हाथों से मिक्स करते जाएंगे। अभी हम आटे को बर्तन पे हाथों से समेटते हुए इकट्ठा करेंगे, एक जगह करेंगे और इसको अच्छे से गूंदना शुरू करेंगे।
ये सारा आटा अभी एक जगह हो गया है, लेकिन मैंने इसे अच्छे से गूंदा नहीं है अभी। डो ना ही हार्ड होना चाहिए, ना ही सॉफ्ट होना चाहिए, मुलायम सा होना चाहिए। डो को नीट करने से पहले हम क्वार्टर टीस्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। इस तरह नमक ऐड करने से आपके रोटी चपातियाँ बहुत ही नर्म और मुलायम बनेंगी। डो बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। पहले नमक ऐड करने से डो हार्ड हो जाता है। वन टीस्पून ऑयल ऐड करेंगे। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने ऑलिव ऑयल लिया है। आटा गूंदते वक्त भी ऑयल ऐड करने से भी रोटी नर्म और मुलायम बनती है। यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी में सिर्फ वन टीस्पून ऑयल ऐड किया है। अभी इस स्टेज पर पाँच से छः मिनट तक आटे को अच्छे से गूंद देंगे। अगर आप बच्चों को इसी तरह से अलसी या मेथी खाने के लिए देंगे तो वो नहीं खाएंगे, तो इस तरह चपाती में ऐड कर कर दे दें। आप देख सकते हैं डो ना ही हार्ड है ना ही सॉफ्ट है, बिल्कुल इसी तरह से होना चाहिए। रोटी के टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा मेथी और अलसी ऐड करने से। टेन से फिफ्टीन मिनट्स के लिए डो को रेस्ट दे देते हैं। इसके बाद हम इसके छोटे-छोटे बॉल्स तैयार कर लेंगे। आपको कितनी मोटी रोटी बनानी है या पतली रोटी बनानी है उस हिसाब से आप आटा ले लें इस तरह से। मार्केट से जो हम गेहूं का आटा लाते हैं उसमें तो हमें वीट ब्रेन बिल्कुल भी नहीं मिलता। इस तरह से अगर हम अलसी, चना, मेथी ऐड करेंगे तो इससे बहुत अच्छा फाइबर मिल जाएगा। चने के स्किन की वजह से हमारी आंतों की भी अच्छे से सफाई हो जाएगी। यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ का एक बॉल बना लिया है। इसको रोलिंग पिन की हेल्प से रोल कर लेंगे, अच्छे से बेल लेंगे। चपाती को थोड़ा सा बेलने के बाद क्वार्टर टीस्पून ऑयल स्प्रेड कर लेंगे। ऑयल के ऊपर से थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे और इसको रोल करेंगे। इससे रोटी में अच्छे से लेयर्स बन जाते हैं और रोटी नरम और मुलायम भी बनती है। ये कोई पराठा नहीं बना रही हूँ, नॉर्मल रोटी ही है, चपाती ही है। जो बिगनर्स होते हैं, नया नया रोटी बनाना सीख रहे होते हैं, जिनसे रोटी राउंड शेप में नहीं बनती, तो वो एक राउंड शेप का लीड ले लें और उससे रोटी को, चपाती को कट कर दें। रोटियां चपातियां तो हर किसी के घर में बनती हैं और नाश्ता भी इसी से होता है। तो डेली आप चना, अलसी और मेथी की रोटी बनाकर खाएं, इससे आपको बहुत अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे। यहाँ पर मैंने तवे को गर्म कर लिया है। फ्लेम हाई रखें। फ्लेम मीडियम रखेंगे तो ना ही रोटी फूलेगी ना ही नरम बनेगी, इसलिए फ्लेम हाई रखें। जब रोटी अपना कलर चेंज करते हुए दिखेगी तो आप इसको फ्लिप कर लें दूसरी साइड से।
दूसरी साइड डॉट्स आने पर दोबारा से फ्लिप कर लें। इस तरह से रोटी पे थोड़े थोड़े बबल्स आने लगेंगे तो एक कॉटन का कपड़ा ले लें या किचन टॉल ले लें। इसे साइडों से प्रेस करें, सेंटर से प्रेस ना करें। धीरे धीरे हल्के हाथों से साइडों से प्रेस करते जाएं। इससे आपके रोटी अच्छे से फूलेगी। आप देख सकते हैं ये रोटी हर जगह से अच्छे से बेक हो चुकी है, अच्छे से पक चुकी है, कहीं से भी कच्ची नहीं है। इस पर क्वार्टर टीस्पून ऑयल डालेंगे एक साइड से और थोड़ा सा प्रेस करेंगे। मैंने यहाँ पर ऑलिव ऑयल का यूज़ किया है, आप घी भी ले सकते हैं या कोई भी ऑयल भी ले सकते हैं। अगर आपको फ्लेम पर सिकी हुई रोटी पसंद है तो आप इस तरह से भी रोटी को सेक सकते हैं। अभी हमारी रोटी अच्छे से सिक चुकी है, इसको प्लेट में ले लेते हैं। इसी तरह से सारी रोटियां तैयार कर लेंगे। ये कहीं से भी रोटी कच्ची नहीं है, किनारों से भी अच्छे से बेक हो चुकी है, आप देख सकते हैं। मैं अभी आपको इस रोटी को तोड़कर बताती हूँ। ज़्यादा ज़ोर लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, हल्के हाथों से ही दो उंगलियों से टूट जाएगी। आप इस रोटी को वन ईयर के बेबी को भी दे सकते हैं। बच्चों और बड़ों सभी के लिए बहुत ही हेल्दी रोटी है, बहुत ही हेल्दी चपाती है, लेकिन प्रेग्नेंट लेडीज़ इसको अवॉइड करें, इसलिए कि हमने इसमें अलसी और मेथी ऐड किया है, ये बहुत ही गर्म होते हैं। विंटर स्पेशल हेल्दी चपाती की रेसिपी के लिए वीडियो को लाइक शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें। Thanks for watching my.